हेलो दोस्तों, कैसे हैं? I hope आप बहुत अच्छे होंगे और हमेशा की तरह मैं वीडियो की शुरुआत आपके साथ करती हूँ अपने गार्डन के कुछ फ्लावर्स के अपडेट के साथ। तो ये है यूफोबिया मिली। अगर इस प्लांट को आप लगाना चाहते हैं तो कटिंग से इजीली लग जाता है ये प्लांट। और पत्तियाँ कम और फूल ज़्यादा हो जाते हैं इसका विंटर्स में, तो आप बहुत लग, इसे बहुत ब्यूटीफुल फ्लावर है, लगा लीजिएगा। कटिंग मिलती है तो कटिंग से लगाइएगा। ये भी विंटर्स का एक बहुत ब्यूटीफुल सा फ्लावर है। गिलार्डिया, ये भी बारह महीने फ्लावर देने वाला प्लांट है। तो आज का मेरा वीडियो रहेगा लेमन प्लांट। लेमन प्लांट के अंदर जो हमने ज़्यादा फ्रूटिंग लेनी है तो क्या करना है। विंटर्स का मौसम स्टार्ट हो गया है, लेकिन जो हमारे कई बार बारहमासी प्लांट हम अपने गार्डन के अंदर ऐड करते हैं, गमलों में ही लगाते हैं, तो उसके ऊपर फ्रूटिंग जो है विंटर्स में कैसे लेनी है। और बारहमासी प्लांट जो होता है गर्मी सर्दी हमें फ्रूटिंग देता है। तो आज लेमन का प्लांट ही है, मैं उसके ऊपर बात करूंगी और क्या मैं डालती हूँ वो भी शेयर करूंगी और अपडेट भी दूंगी अपने लेमन प्लांट का, क्या डाल के मुझे जो है इतना अच्छा रिज़ल्ट मिला है। तो सबसे पहले मैं हमेशा अपने प्लांट के जो फ्लावर खिलते हैं अपने गार्डन के, मैं वो शेयर करती रहती हूँ। तो चलिए, ये है मेरा लेमन प्लांट जो terracegarden के ऊपर, मैं terracegardening ही करती हूँ। तो टेरेस के ऊपर मैंने ये गमले में ही लगाया हुआ है लेमन का प्लांट, और इसके ऊपर आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फ्रूटिंग भी हो रही है। लेकिन ये वाला जो टाइम होता है हमारा प्रूनिंग का भी टाइम होता है, तो आप प्रूनिंग कर सकते हैं, लेकिन वहाँ से प्रूनिंग नहीं करना जब जहाँ से आपको लगता है कि इस ब्रांच के ऊपर फ्लावरिंग हो रही है या फ्रूटिंग हो रही है, तो आपने बहुत ध्यान से देख करके ही प्रूनिंग करना है। तो ये मेरा लेमन प्लांट है, इसके ऊपर बहुत सारे नींबू आते हैं, तो मैं शेयर भी करूँगी आपको। तो इसमें मैंने क्या डाला है वो भी मैं शेयर करूँगी, जिससे मेरे प्लांट के अंदर इतनी अच्छी फ्रूटिंग हुई है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारी जो प्लांट के अंदर सॉइल है वो कैसे लेनी है। नींबू का जो प्लांट होता है उसको ज़्यादा मॉइस्ट मॉइस्ट सॉइल जो पसंद नहीं होती है। ज़्यादा पानी देने से हमारे प्लांट के अंदर फ्रूटिंग नहीं आती है, या फिर कम पानी देने से भी हमारे जो प्लांट है उसके अंदर फ्रूटिंग कम आती है। तो हमने पानी इस तरह से देना है, ना तो ज़्यादा देना है ना कम देना है। बस वीक में मैं देती हूँ एक बार। अब विंटर्स का मौसम स्टार्ट हो रहा है तो मैं अपने प्लांट के अंदर सिर्फ एक टाइम ही दूंगी वीक के अंदर। तो अगर आपके पास भी टेरेस के ऊपर लगा हुआ है या गमले में लगा हुआ है तो पानी का आपने बहुत ध्यान रखना है। तो इसको जो है नाइट्रोजन रिच आप दे सकते हैं सॉइल। उसके अंदर जो है जो हमारी खाद रहती है गोबर की, वो दे सकते हैं। उससे हमारे प्लांट के अंदर नाइट्रोजन की कमी भी कभी नहीं होती है। तो हमारे प्लांट को जो है आज हम वो देंगे जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, कैल्शियम और फास्फोरस के अलावा फिर इसको जो है पोटेशियम की भी कमी ना हो। तो सबसे पहले तो मैं एक आयरन की कोई कील होती है या कोई भी आयरन की चीज़ होती है, मैं अपने हर गम फ्रूटिंग वाले प्लांट के अंदर रखती हूँ ताकि आयरन की भी कमी ना हो। तो इस तरह से आप भी रख सकते हैं, जैसे ही इनको पानी मिलेगा तो मिलती रहेगी। तो ये है, आज मैं बात कर रही थी छाछ। छाछ एक ऐसी चीज़ है जिससे हमें जो है भरपूर मात्रा में कैल्शियम मिलता है। कैल्शियम की मात्रा भरपूर पाई जाती है छाछ के अंदर। जब हम बटर मिल्क भी कहते हैं इसे, जब हम घर में छाछ बनाते हैं, बच जाती है तो आप अपने प्लांट्स के अंदर इसे यूज़ कर सकते हैं। तो एक चीज़ इसके अंदर आप आज मैं करूँगी ऐड, जिससे हमारे प्लांट को जो है पोटेशियम, फास्फोरस और नाइट्रोजन तीनों एक साथ मिक्स करके और छाछ के अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी। ये हमारा फंगिसाइड का काम करेगा। अक्सर हमारे प्लांट के अंदर जो है सॉइल के अंदर सर्दियों में कीड़ियाँ, चींटियाँ जो होती हैं वो हो जाती हैं, तो इससे हमारे प्लांट को बहुत हेल्प मिलेगी इसके बचने से। तो ये मैं पानी मिक्स कर रही हूँ और ये ले रही हूँ मैं मस्टर्ड केक। मस्टर्ड केक में जो है भरपूर मात्रा में होता है फास्फोरस, पोटेशियम और होता है नाइट्रोजन। तो इन चीज़ों को हम एक साथ मिक्स करके अपने प्लांट के अंदर देंगे। इसको पाउडर फॉर्म में मैंने कर लिया है, वैसे तो आप भिगो करके भी इसमें डाल सकते हो, तो मैं पाउडर फॉर्म में इसको दे दिया है। तो इससे मेरे प्लांट के अंदर भरपूर जो है मात्रा न्यूट्रिएंट्स की मिल जाएगी मेरे प्लांट को, और जो न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट है मेरे प्लांट की पूरी हो जाएगी। तो इसे देख सकते हैं मेरे प्लांट के अंदर जो है काफ़ी सारी नई कलियां भी हैं, फ्लावरिंग भी हो रही है, फ्रूटिंग भी हो रही है, छोटे से छोटे फ्रूट भी आ रहे हैं और कुछ मेरे जो है बड़े नींबू हो चुके हैं। तो ये चीज़ें मैं डालती हूँ, हमेशा आपके साथ शेयर करती हूँ। ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र यूज़ करने से हमारे प्लांट के अंदर जो है न्यूट्रिएंट्स की मात्रा तो बढ़ी रहती है, तो कोई हमें नुकसान नहीं होता। अगर थोड़ी सी भी मात्रा चली जाए ज़्यादा तो हमारा प्लांट है इतना ख़राब नहीं होगा जितने आप केमिकल्स डालते हैं अपने प्लांट के अंदर, केमिकल्स खाद डालते हैं, उससे हमारे प्लांट की जो ग्रोथ भी रुकेगी और प्लांट भी हमारा ख़राब हो सकता है। तो इससे हमारे प्लांट के अंदर मुझे मिली है बहुत सारी फ्रूटिंग मेरे प्लांट से, जो मैं यही चीज़ें आपके साथ इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि मैं इन चीज़ों को यूज़ करती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिला है। ये देखिए बहुत सारे लेमन्स हैं जो मेरे आ, निकल करके आए हैं, तो आ, बहुत ज़्यादा बड़ा भी प्लांट मेरा नहीं है, अभी दो ढाई साल का ही प्लांट है जिससे मेरे प्लांट के अंदर बहुत सारी फ्रूटिंग हुई है। तो आई होप, मुझे लगता है जो मेरी आज की शेयरिंग है आपके साथ वो रही होगी हेल्पफुल। तो ये चीज़ों को यूज़ करके आप भी ले सकते हैं अपने प्लांट के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूटिंग, और फ्लावरिंग प्लांट है तो फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो इन चीज़ों को यूज़ करिएगा क्योंकि छाछ के अंदर कैल्शियम की मात्रा होती है और मस्टर्ड केक के अंदर पोटेशियम और नाइट्रोजन और फास्फोरस की, इन चीज़ों को अगर मिक्स करके देंगे तो हमारे प्लांट के अंदर होगी ग्रोथ। और छाछ के अंदर जो है लैक्टिक एसिड पाया जाता है, जिसके जो बैक्टीरिया लैक्टिक एसिड वाले होते हैं उससे हमारे प्लांट की ग्रोथ और कलियां और फ्रूटिंग निकल करके आती हैं। लैक्टिक एसिड एक ऐसी चीज़ है जिससे हमारे प्लांट की ग्रोथ के साथ साथ नई पत्तियां, नई चीज़ जो है फ्रूटिंग भी आती है। तो ये मेरा प्लांट आपके साथ आज मैंने शेयर किया है। तो विज़िट पहली बार किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और आते रहिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो मिलेंगे एक नई अपलोड के साथ। टिल then take care, अपना और अपनों का ध्यान रखिएगा। फ्रूटिंग प्लांट्स हो चाहे फ्लावरिंग प्लांट्स हो, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ही यूज़ करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपनी कोशिश करिएगा हाँ फ्लावरिंग लेने के लिए इन चीज़ों को अपने किचन में से जो भी निकलता है उन चीज़ों को आपके प्लांट के अंदर डालने की। तो तो चलिए, thank you, thanks for watching my video, have a nice day, take care, bye bye, thank you.